चलिए मैं आज आप लोगों के बीच पुना में सिवाजी गौता मोटिवेशनल स्फिकर आज मैं ऐसे टॉपिक के बारे में मैं बात करने जा रहा हूं जिस टॉपिक को आप लोगों ने अपने दिलों में दि आप नहीं से उतारा मैं हिसूस किया और अपने लाइफ में आपने इसी यूज किया तो मैं कहता हूँ दुनिया की ऐसी कोई पावर नहीं है जो आपको सक्सेज होने से रोक दे बस मैं आप लोगों को बताता हूँ इन दिस लाइफ तो सक्सेश्फूर्ली इवरी पर्षन एड हाइच सक्सेज टेकन तो इन दिस लाइफ कोई भी यदि पर्षन यदि अपने जीवन में यदि काम्याब होना चाहता है तो मैं बस उसको एक बात मैं बता देरा चाहता हूँ कि आप लोग सिर्फ इस बात को ध्यान दे इट इट इज वेरी इंपोर्टेंट टू टेक दा राइट डिसिजन एड़ राइट टाइब मैं काता हूँ दुनिया का हर वो व्यक्ति यदि सही समय पे अपना जो डिसिजन है सही समय पे लेना सीख जाए उसका जो क्योंकि सही समय पे सही decision लेना बहुत important है यदि हम अपने जीवन में यदि कामियाब होना चाहते हैं तो हमारा पहला rights जो है हमारी जो पहली प्रात्मिक्ता है मेरे प्यारे साथियों हमारी प्रात्मिक्ता यही है कि हमें decision लेने का जो हमारे अंदर जो capacity है जो उसकी जो छमता है हमें सही समय पे सही decision लेना बहुत जोरी होता हमें कामियाब होने के लिए यदि हम अपने जीवन में यदि successful होना चाहते हैं यदि आगे बढ़ना चाहते हैं तो हमारी बस एक point है इस points को आप note करिए कि सही समय पे सही फैसलाने ना बहुत जोरी होता है अन्यता हमें कामियाबी कभी नहीं मिलेगी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं the right decision taken at the wrong time गलत समय पे गलत समय पे लिया गया सही फैसला भी गलत समय पे लिया गया सही फैसला भी गलत बन जाता है इसलिए मैं आप लोगों को चाहता हूं कि सही समय पे सही फैसला लेना हमें सीखना होगा हमें सीखना है ये हम नहीं सीखेंगे तो हम अपने जीवन में कभी कामियाद नहीं होंगे इसलिए हम देखते हैं बार बार हमें आमने गेश किया है कि हमारा टाइमिंग गलत चल रहा हूं वक्त गलत वाता है उस समय हम सही फैसला भी लेते हैं तो फैसला हमारे लिए गलत बन जाता है इसलिए सही टाइमिंग पे सही फैसला लेना हमारे लिए बहुत इपोटेड़ बहुत जरूरी है क्योंकि यहीं एक ऐसा decision यहीं एक ऐसा जो है हमारे लिए होता है जो कि हमें अपने जिन्दगी में काम्याब होने के लिए आगे बढ़ने के लिए रास्ता खोलता है और point number two है education should be such that not only on to live but also teach us now to live मेरे प्यारे साथियों हमारा ज्यान ऐसा हो हमारे अंदर बुधिमता ऐसी आए जो सिर्फ हमें रोजी रोटी का माना नहीं बलकि जिन्दगी जीने की कला सिखाए ग्यान ऐसा हो जो सिर्फ हमें रोजी रोटी का माना नहीं सिखाए ग्यान ऐसा हो जो हमें जीवन जीने की कला सिखाए टीच अस नाव टू लिव ग्यान ऐसा हो जो हमें जीवन जीने की क्लास सिखा है मेरे प्यारे साथियों आप लोग एदी इस पॉइंट को आपने दिन नोट किया और इसको अपने जीवन में एदी उतारा तो मैं पूरे विश्वास से साथ काता हूँ कि आपको अपने जिन्दगी में काम्याब होने से दुनिया की ऐसी कोई पावर रहे जो आपको सक्सेस होने से रोक दे